हेलो एवरिबन वलकम बैक तो माय चैनल डिस इस मैं एंग सिंग तो एक और लाइफ ट्रेडिंग वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में आपको निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी के ऑप्शन्स में ट्रेड करके दिखाऊंगा प्यूर ऑप्शन बाइंग करूंगा मार्केट कहीं बीजाए उपर जाए या फिर नीचे जाए हमारा उसमें पैसा बन जाता है अबहूं बहुत सारी लोग यहीं एक्सपेंट किये ऑगग उगे कियोंगे क्योंकि मार्केट मुव नहीं किया expectation high था जितने भी option buy कर रहे होंगे कहीं पर भी option theta dk बहुत ही ज़्यादा हो रहा था क्योंकि move नहीं आ रहा था IV के बज़ा से premium बहुत महेंगा था तो तेजी से उसमें option का premium जो था वो गल रहा था तो इस चेकर में काफी लोग loss कियोंगे तो अगर आपका भी loss हुआ है बड़े मुव के expectation में option बाइंग करके तो फिर आप comment section में बता सकते हो कि आपका कितना बड़ा नुकसान हुआ था इस वीडियो में आपको candle था बट उपर सस्टेन नहीं हो पाया मार्केट यहां पर फॉल हुआ था तो यह जगा पर थोड़ा सा मार्केट pole and flag structure का breakdown आता है यहां पर तो एक बड़ा सा sell-off दिख जाएगा तो मैं बस वेट कर रहा हूं कि यहां पर ब्रेकडाउन आने तो फिर यहां पर नया निकल जाएगा लेकिन अगर यह रियल मूव रहा तो यहां से एक और फॉल आना चाहिए तो एक रिस्क तो बनता है अभी आप देखो कि फस्ट किया जाएगा इस स्ट्राइक प्राइस में पहले 12,500 का लॉस था अभी मैंने इसमें दुबारा एंटर किया है तो देखते हैं इसमें क्या होता है एक बार बुलिश मोमेंटम आने दो अच्छा कंडल क्लोज करेगा या फिर ब्रेक करके क्लोज करता है तो मैं इसमें इसमें 12,500 का लॉस था अभी यह बस यह नीचे क्लोज नहीं कर रहा है इसके बज़े से मैं कॉंटिटी आड नहीं कर रहा हूं कॉन्फिटेंस तभी मिलेगा जब यहां पर एक अच्छा सा बेरिश कंडल का फॉर्मेशन आएगा वैसे तो अच्छा मुफ कर रहा है दिखत करके तो आप स्क्राइब की जैसा अंटर करने ओके अब देख सकते हो इस ट्रेट में वाल्मोस्त मारा बारा तेरा जार का प्रोफित हो रहा है क्योंकि इसमें पहले एक स्क्राइब में हमारा नुक्सान था और यह अभी इसमें बार बार यहां से सपोर्ट ले रहा है यह साहिन नहीं दिख रहा मुझे बट कोई नहीं होड करें सहलेंगे इतना पूल बैक तो अच्छा है तो आ रहा है देखते हैं एक बार लो ब्रेक करने दो या फिर इस जोन का ब्रेक्डाउन आने दो यहां पर अभी इसमें अल्मोस्त हमारा 13,000 के आसपास यहां पर प्रोफ हो जाएक है चल्लो मैं इसमें प्रोफिट कर लिया एकदम बॉट्म पे आप पे बॉक किया profile हो के रीजन बत आता हूं पहुले इसमें हमारा 12,500 के आसपस profit था, अभी इसमें हमने एप्रोक्स 22,000 का इसमें हमारा profit हुआ, मैं आपको order book दिखाता हूँ, first trade में मैंने 1800 quantity buy किया था, 138 पे, 131 पे इसमें हमारा loss ही टो, यह मतलब stop loss ही टो हुआ था, okay छोटा सा, इसमें भी profit हो रहा था, बट somehow मैंने profit book नहीं कर मैं यहां पर और भी a scalping करूँगा, तो आपको update करता हूँ, अगर आपको भी धन में trade करना है, आप देख सकते हो कितना अच्छा है यहां पर trade होता है, ठीक है, option trading के लिए best होता है, अगर आपको free में sun trading मेरा चाहिए, तो आप इसमें account open कर लेना धन में, नीचे description में लिंक मिल जाएगा, आप Google form भर देना, इधन में account open करने के बाद, team verify करके आपको add कर देगी, चलो next trade लेता हूँ, तो आपको update करता हूँ, ओके तो अभी time हो रहा है, एक बज़ के 20 मिनट, last scalping मैंने इस जगह पे लिया था, इधर मैंने यहां पर shot किया था, इधर profit book किया था, इस चलो, इसमें मैं quantity, चलो, इतना ही रहने देता है, exit order मैं ready रखता हूँ, अभी 3000 का profit चल रहा है, अगर आप overall profit देखोगे, तो 13-14,000 का यहां पर profit आपको दिखेगा, okay, good, अच्छा है, move कर रहा है, okay, 15,000, 17,000, okay, 16,000, 17,000, good, reason अगर बता हूँ, तो अगर आप देखोगे, य हमारा put का premium तेजी से उपर जाएगा, अभी इसमें 10,000 के आसपास, 11,000 के आसपास profit चल रहा है, अगर total overall profit देखोगे, तो इसमें 22,000, 23,000 का यहां पर profit आपको दिखेगा, okay, अभी और इसमें hold किया जाएगा, इसमें कम से कम 18,000 के आसपास profit होने दो, 13,000, okay, good, stop loss बहुत ही रहेगा, अगर ये candle, entry price से एक भी candle close किया नीचे, ठीक है, तो मैं इसको exit कर दूँगा, loss में छोटा सा loss होगा, कोई दिक्कत नहीं, इसमें already काफी अच्छा profit हो रहा था, 13,000 के आसपास, entry price से नीचे close नहीं होना चाहिए, एक भी candle, अगर close करता है, तो मैं इसको exit कर दूग एक बस एक अच्छा सा fall चाहिए, इसमें हमारा target hit हो जाएगा, फिर से 10,000 का profit इसमें आ रहा है, ये candle बस इधर अच्छा strong bearish candle close हो जाए, फिर मजा आ जाएगा, 9 second बचा हुआ है, 12,000, 13,000 का profit चल रहा है, अगर आप देखो भी overall profit इसमें 21, 23,000 का profit आपको दिखेगा, काफी अच्छा candle बनाया है, इस trade में हमारा जो deployed capital है, approach मैं आपको दिखाऊ हूँ, तो 10,000 के आसपास है, मैंने इसमें 10,000 के आसपास buy किया option, 13,000, 18,000 होने दो तो इसमें profit बुक करते हैं, अभी हमारा simple सा candle के low cost रहेगा, 145 का breakout होगा, तो अराम से फिर, okay, good, breakout तो आ चुका है, 16, 17 18,000, 18,000, अगर देखोगे तो अभी हमारा 29,000, 30,000, 19,000, 20,000 क्रोस कर चुका है, इसमें हम profit बुक कर लेते हैं, 24,000 के आसपास इसमें हमारा profit बुक हुआ, अगर आप देखोगे तो हमारा total profit, यह third scalping था, इसमें हमारा 34,542 रुपीस का हमारा यह third scalping में profit हो गया, order book अगर द that's why मैंने आपे एक risk लिया, अभी देखते हैं कुछ और भी setup बनेगा, तो मैं fourth scalping लूँगा, तो आपको दिखाता हूँ, किस तरह से scalping करना चाहिए, अभी तक देखोगे तो बस यह first scalping में हमारा loss हुआ था, इसमें भी मेरा profit हो रहा था, बट मैंने profit बुक नहीं किया, ज इसमें अगर हमारा complete हो जाता है, तो आज का scalping successful हो जाएगा, मतलब चार scalping में एक loss और तीन profit, देखते हैं, ठीक है, अभी fourth scalping में अच्छे से वेट करके लूँगा, तो आपको update करता हूँ, stay tuned guys, ओके तो अभी time हो रहा है, एक बचके 50 मिनट, अगर आप देखोगे तो यह यहां पर यह candle में pullback आया, और EME से दुबारा यहां से sell off start हुआ है, और यह candle सबसे अच्छा है, bank nifty में, और nifty में भी साथ में यह एक बहुत ही प्यारा सा candle है, तो मैं इस candle पर risk कलूँगा, simple सा EME Cooper का stopless रहेगा यहीं पर, अगर यहां इस fall आता है, तो बड़ा सा profit book किया यहां पर मैं enter करता हूँ, weight, 22,000 का put, यह 213 रुपया का चल रहा है, तो इसमें मैं 36 slot add करूँगा, अगर मैं सस्ता premium एड करता है, तो यह मेरा 2 dialogue का margin इसमें use होता, मैंने इसको buy कर लिया है, इस जगा पर, 1800 quantity, simple सा छोटा सा stopless रहेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ 3 मिनट पर यह future का chart देख रहा हूँ, अगर future का chart देखोगे, तो इस तरह से उपर से trend line आ रहा है, यहां पर, तो trend line का भी rejection face कर सकता है, वैसे तो मेरा stopless यहीं पर रहेगा, नीचे इस candle के लोगा, अगर गलती से भी इसको break किया, तो फिर मैं यहां पर exit कर दूँगा, ठीक है, इस line के नीचे अगर candle का closing हुआ तो, इंदमनी का put added है, इसमें, यह pullback कर रहा है, trap चैसा बना रहा है, but no issue, देखते हैं, अगर यह trend line को break करके उपर close करेगा, तो फिर यह trap हो जाएगा, अगर मैं आपको 3 मिनट का chart दिखा हूँ, तो इसमें भी ऐसा ही है, एक बार यह candle high अभी ब momentum आ सकता है, मैं safety के लिए क्या करता हूँ, कि इसमें 18 lot मैं exit कर देता हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पर 18 lot exit कर दिया, अब इसमें बस हमारा 18 lot बचा हुआ, 900 quantity, उपर close करेगा, तो मैं इसको exit कर दूँगा, ओके, मैं इसको भी exit कर दिया, क्योंकि यह trade काफी trap था, इतना अच् exit हुआ है, 203 और 202 पर हमने इसको exit कर दिया total, और मैंने buy किया था, 213 पर, ठीक है, 10 point के proxies में हमारा stop plus चला गया, कोई नहीं, होता है, यह मेरा fourth scalping था, यह candle काफी प्यारा सा बनाया था, इसके बाद एक और selling का candle तो बनना चाहिए था, बट कोई नहीं, अगर यहां से scalping में हमारा क्या result आता है, देखो, अगर ज्यादा number of trade आपको दिखाऊंगा ना, तो आपको ज्यादा कुछ सीखने के लिए मिलेगा, कि किस तरह से हमें scalping करना चाहिए, या फिर हमारा कैसे कैसे setup पे हम risk ले सकते हैं, तो यह मेरा motive रहता है, तो इस बज़ेस मैं 4, 5, 6, 7, आठ भी scalping करके दिखा देता हूं आपको, तो देखते हैं, यहाँ पर एक बार setup बनने दो, इस जगह से अगर फिर से दुबारा अगर इस तरह का candle बनाया ना, तो फिर मैं दुबारा risk लूँगा, अगर इस तरह का candle यहाँ पर दुबारा formation होगा, तो time हो रहा है, अभी 2.59 मैं अभी 3 बजने वाला है, मेरा analysis है कि यहाँ पर एक और selling candle बनेगा, ठीक है, 3 पीम नीचे की तरफ आएगा, क्योंकि अगर आप 5 मिनट के चार्ट पर देखोगे, तो bank nifty काफी जादा विक है, यहाँ पर trend line का breakdown आया, और market fall कर रहा है, काफी जादा weakness के साथ, same यहाँ यहा यहाँ पर 3 पीम होने वाला है, तो 12 सेंड और बचा हुआ है, तो थोड़ा सा और अगर नीचे मिलता है, तो मैं इसमें bank nifty में put buy करूँगा, इंदमनी का, ठीक है, अभी currently अगर market देखोगे, तो bank nifty है, यहाँ पर आपको दिखेगा, 46,086 रुपीज पर है, चलो मैं इसमे quantity add करना शुरू कर देता हूँ, पहले मैं इस पर 30 lot buy करूँगा, मैंने हाँ पर 30 lot buy किया है, simple सा stopless क्या रहेगा, कि अगर यह में को break कर देता है, उपर के तरफ तो मैं इसको exit कर दूँगा, otherwise यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा profit के लिए hold करूँगा, देखते हैं क्या होता ह system पर stopless डाल देता है, 369 पर sell, 455 quantity है, 450 quantity, और इसमें 60, इसमें 50, intraday होगा यहाँ पर, normal order, चलो मैंने हाँ पर stopless भी डाल दिया है, अभी मैं यहाँ पर pending order, इसको enable कर देता है, अभी आपको यहाँ पर pending order दिखेगा, यह मेरा stopless लगा हुगा है, अगर यहाँ से red candle बनेगा, तो फिर इसमें quantity और add कर दूँगा, मैं, safety के लिए stopless लगा हुगा है, चोटा सा stopless चला जाएगा, अगर यहाँ पर market फॉल करता है, तो, या फिर market उपर breakout करेगा, तो, safety के लिए stopless लगा हुगा है, दिखते हैं, लेकिन अगर यहाँ से selling candle बनेगा, तो 3PM आपको, एकदम, जिस हिसाब से market में move आ रहा है, 3PM आपको काफे बढ़िया market दिखेगा, ठीक है, दिखते हैं, 3PM किस तरह से हमारा, चलो, अभी ट्रेल करते हैं, stopless इस candle के लोग पिलाते हैं, क्योंकि अगर इस candle का low break होगा, तो, इस candle का भी low break होगा, 84 पे stopless, चलो, मैंने modify कर दिया है, अभ चलो, stopless modify हो चुका है, अभी छोटा सा stopless है, अगर यहां से market किर जाएगा, तो यह नीचे stopless चला जाएगा, 12,000 के आसपास अभी profit चल रहा है, 16,000, अगर profit देखोगे, तो हमारा 30,000 के आसपास, 33,000, 35,000, 37,000, okay, good, 38, इसमें 50,000, 60,000, 43, good, बढ़ियां breakout आ रहा है, क्या बा बड़ा सा एक पर फाल आने दो, okay, 38, okay, 42, 50,000 क्रॉस करने दो, तो इसको बुक कर लेंगे, 50,000, क्या बात, good, 56,000, इसमें हमारा 60,000, great, finally हमारा 3PM यहां पे successful हो चुगा है, और इस trade में हमारा 56,000 का profit हुआ है, और यह हमारा एक बस loss हुआ था, इस trade में, 50,50 में, देखोगे, काफी चोटा-चोटा, इसमें multiple trade लिया था, मैंने, तभी यहां पे quantity आपको high दिख रहा होगा, इसमें भी दो बार मैंने trade लिया था, तभी इसमें आपको 3600 quantity दिखता है, ठीक है, तो बहुत सारे लोगों को लगता है, यार, 3600 quantity में यह इतना चोटा profit ऐसा नहीं होता है, य अगर buying average देखो कि 196, 93, मतलब 3 रुपया काइसल, तो यह भी देखा करो कि अगर profit आपको green में छोटा दिख रहा होगा कहीं पे, तो ऐसा मत सोचा करो कि यह इतना quantity में इतना profit है, ऐसा नहीं होता है, वो कम quantity में जादा profit होता है, बहुत दूसरा trade में loss हो जाने के बाद यह profit घ काल दिया था, इसमें हमारा 56,000 का आसपस profit हुआ, आज का overall profit 70,000 है, आपको काफी मजा आया होगा वीडियो देखने में, ठीक है, अगर आपको अच्छा लगा, तो प्लीज वीडियो को like कर देना, मुझे subscribe कर सकते हो, इस तरह कावर भी learning content देखने के लिए, ओके तो मिलते है next live scalping series में, okay, bye bye everyone, love you all.